Well. Uh, Rajaram Tripathi is the national convener of the All India Farmers Alliance. Uh, he is jo joining us as well. Tripathi ji हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इंडिकेशन है कि फार्मर्स ने, किसानों ने मन बना लिया है कि अब घर जाने का समय आ गया है। क्या अब घर जाने का समय आ गया है, गिवन the fact कि सरकार ने बोल दिया है कि जिनको आप काला कानून कहते थे वो वापस ले लिया हमने, अब हम ये भी करने को तैयार हैं कि जितने केसेस थे किसानों के खिलाफ जो पिछले एक डेढ़ साल में उनके खिलाफ फाइल किए गए थे, हम उनको भी वापस कर देंगे। तो बात बन गई है क्या? पक्की बात बन गई है क्या?
देखिए, आपने शुरुआत में कहा इंडिकेशन, तो इंडिकेशन अच्छे हैं, बेशक अच्छे हैं, और बड़े से बड़ा मुद्दे को भी हम टेबल पे सुलझा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जब मुझे कोई ऐसी दिक्कत ना पहले दिख रही थी, गति गतिरोध हमारी तरफ से पहले भी नहीं था, और ये अच्छी बात है कि सरकार ने कहा कि आप छोटा ग्रुप करिए, तो हम लोगों ने पांच लोगों को भेजा है और अभी थोड़ी देर बाद बातें और खुल के आएंगी, बट इंडिकेशन जो आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि सरकार भी कुछ कदम और आगे बढ़ी है तीनों कानून की वापसी के बाद, और किसानों ने भी इनका क्रियान्वयन कैसे किया जाए, जो एक बड़ा मुद्दा है।
हम्म। हम्म।
हम सब किसान भी समझते हैं कि चीजों को क्रियान्वयन को सुनिश्चित किया जाना जरूरी है, चाहे वो केस वापसी का हो, चाहे न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी कानून को पूरे देश में लागू करने की बात हो, तो ये सारी चीजें जो है क्रियान्वयन के किस कितने चरण में होंगे, कितना समय लगेगा, ये सारी चीजें मेरे ख्याल से तय होंगी और तय होते होते वक्त लगेगा। लेकिन प्राथमिक प्रतिक्रिया जो इंडिकेशंस आ रहे हैं, और चूंकि अभी तो फोन हमारे भाई युद्धवीर सिंह जी का बाकी लोगों को हमने लगाया तो मीटिंग्स में थे तो नहीं उठाया, और अभी थोड़ी देर में हमारी चर्चा हो जाएंगी तो बातें आईने की तरफ साफ हो जाएंगी, तो शाम को संयुक्त किसान मोर्चा की प्रेस रिलीज भी आ जाएगी।
ठीक है।
तो लेकिन इंडिकेशन जो आपने कहा, मैं अगेन अंडर वो करूंगा, एक आशाजनक है और माहौल भी अच्छा है।
और जो हम्म और जो चिट्ठी लिखी गई है, जो सरकार ने किसानों को चिट्ठी लिखी है, वो चिट्ठी फिलहाल हमारे स्क्रीन्स पे है। ये जो चिट्ठी आप देख रहे हैं, ये सरकार ने किसान यूनियंस को लिखी है। त्रिपाठी जी, एक बात बताइए, एक आप लोगों का बड़ा मुद्दा था एमएसपी को लेकर। आप लोग कह रहे हैं MSP needs to be written into law, यानी कि एमएसपी पे कानून बनना चाहिए कि सरकार हमारी फसलें, 23 फसलें जो हैं एमएसपी पे खरीदेगी। ये कानून आप लोग चाहते हैं। सरकार के लिए ये काफ़ी मुश्किल होगा क्योंकि इसका एक बहुत बड़ा फिस्कल इम्प्लीकेशन है और आ, सरकार ने फिलहाल हालांकि कमेटी बनाने की बात की है, किसी तरह का कमिटमेंट नहीं किया है एमएसपी पे। आ, तो इसको आप एक एक किस्म का रोड ब्लॉक देख रहे हैं क्या?
नहीं, इसमें मैं कोई दिक्कत नहीं दे, देख रहा हूं।
हम्म।
मैंने पहले भी कहा कि इसमें कोई फिस्कल कॉन्स्ट्रेंट जैसी स्थिति नहीं है, कोई मुद्रा का दबाव सरकार पे बढ़ने वाला नहीं है।
हम्म।
मैं बार बार कहता हूँ, जो हमने हमारा अर्थशास्त्र का अध्ययन है कि यह सरकार इस पे गारंटी सुनिश्चित करे।
हम्म।
और जिस तरह से तीनों कानून अध्यादेश के रूप में लाए थे, सरकार चाहे, शायद आज चर्चा में भी बात आई होगी, मैंने सुझाव भी दिया था कि एक अध्यादेश लाके जो चीज पार्लियामेंट में कहते थे कि है थी रहेगी, केवल एक चीज जोड़ दें कि इसकी कानूनी गारंटी दी जाएगी इस खरीदी के लिए सरकार की ओर से।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे नहीं लगता कि इसमें सरकार के ऊपर कोई विशेष बोझ इस पे आने वाला है।
हम्म।
आ, मैं इस पे बेहतर तरीके से समझता भी हूँ और मैं चाहूंगा कि आप लोग भी इस चीज को समझें कि व्यापारी से केवल हम उन्नीस रुपया बीस रुपया किलो जो भी सरकार तय करती है, हम चाहते हैं कि उतने पे खरीदे।
हम्म।
उसमें भी ग्रेडेशन के अनुसार कमी बेशी हो सकती है, कोई एकदम थंब रूल नहीं रखेंगे, उसमें भी विन विन सिचुएशन रहेगी, पहली चीज। और दूसरी चीज क्या है कि इसको कार्यान्वयन कैसे होगा, तो जानते हैं अलग अलग राज्यों में अलग अलग फसलें हैं, उनके कार्यान्वयन के लिए जब तक राज्य को भी हम पार्टी बना के रखें तो तय होगा।
करेक्ट। हम्म।
और किसान सकारात्मक रूप से बात करने गए थे इस पे, तो मुझे लगता है कि इसका सॉल्यूशन निश्चित रूप से लेके लौटे होंगे।
हाँ।
और सरकार चिट्ठी की जहां तक बात है, इसलिए चिट्ठी चिट्ठी खेलने की बात तो तब आती जब वार्ता नहीं हो रही होती, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि किसानों के मन में ये बात थी कि भाई कुछ लिखित में आए बातें तो ज्यादा कंक्रीट होगा।
हाँ। हाँ।
एक बड़ा इश्यू है जो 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 वहां मोर्चे पे बैठे हुए हैं किसान, जो लौटेंगे घर, तो उनके उनके पास जाके लौट के बताने के लिए होना चाहिए कि भाई हम जिन मुद्दों के लिए लड़े साल भर तक थे, उन मुद्दों का हम सॉल्यूशन देश के लिए लेके आ रहे हैं, पूरे देश के लिए हमने एक अच्छा काम किया है।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा त्रिपाठी जी, एक बात बताइए, बहुत लोग बहुत लोग ये सवाल पूछेंगे और जो किसान नहीं है, जिनका बैकग्राउंड एग्रीकल्चर नहीं है, वो ये सवाल पूछते हैं कि भाई सरकार का क्या काम है, आ, क्या ये सरकार का काम है कि वो किसानों से उनकी प्रोड्यूस खरीदे एमएसपी के अंदर? सरकार का काम तो देश चलाना है, सरकार को और भी बहुत काम है, तो उनको किसानों की फसल खरीदना भी सरकार की ड्यूटी क्यों है?
ये एक देखिए बहुत बेशक नहीं है, मैं बार बार कहता हूं, कई चैनल पे किस तरह से नैरेटिव सेट हो रहा है कि भाई आ, किसान दबाव डाल रहे हैं कि आप हमारी चीज खरीदिए। हम कहते हैं साहब आप एक किलो मत खरीदिए, मैं बार बार कहता हूं आप एक किलो मत खरीदिए। आप जो खरीदते हो, जो राइट टू फूड के तहत फूड गारंटी के लिए आपको बांटना होता है उसके लिए खरीदते हो, तो आप किसानों पे एहसान करने के लिए नहीं खरीदते, आप मत खरीदिए वो भी।
हम्म।
मैं केवल ये कहता हूं साहब, जो न्यूनतम समर्थन मूल्य आप तय करते हो, सीएफसीपी तय करती है, आप केवल ये सुनिश्चित करें, आप एक निगरानी, चूंकि लॉ एंड ऑर्डर आपके हाथ में है, तो आप केवल देखें कि किसान की मेहनत उसके पसीने के साथ अन्याय न हो।
हम्म।
जो बीस रुपया बाईस रुपए किलो आपने तय किए हैं, कम से कम वो किसानों को मिले, ये कह रहे हैं। और ये सरकार का काम भी है, सरकार हर चीज में कीमतों पे नियंत्रित करती है, ये देखती है कि कीमत सही है या नहीं, टैक्सेस सही लगे हैं या नहीं, तो सरकार की ड्यूटी में आता है।
हम्म।
It is a part of law and order.
Hmm.
Rajaram Tripathi ji, आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। किसान नेता जो इस समय है वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है, वो कह रहे हैं कि जो सरकार ने हमको चिट्ठी भेजी है उस पे हमें कुछ ऑब्जेक्शंस हैं, इसलिए हम अपने ऑब्जेक्शंस जो हैं सरकार को वापस लिख के भेजेंगे, देखते हैं सरकार का रिस्पॉन्स क्या है, उसके बाद हम एक फाइनल डिसीजन लेंगे और शायद फाइनल डिसीजन कल आ जाए। इनफैक्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस में अभी बोला गया है कि वो फाइनल डिसीजन कल ही आ जाएगा, यानी कि आप प्रोटेस्ट कंटिन्यू करते हैं या उसको खत्म कर देते हैं। त्रिपाठी जी, मेरे एक चीज समझ नहीं आई, एक बड़ा मुद्दा है एमएसपी को लेकर। सरकार ने इस चिट्ठी में बोला है कि पांच लोगों की कमेटी बनेगी एमएसपी डिबेट करने के लिए, whether it should be written into law और नॉट. उसमें सरकार ने यह भी बता दिया है कौन मेंबर है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट से है, स्टेट गवर्नमेंट से है, एग्रीकल्चर स्पेशलिस्ट है, एसकेएम जो है प्रोटेस्टिंग फार्मर्स हैं उनका भी रिप्रेजेंटेटिव है। ये बात बताइए, इस बात ये क्या औचित्य हुआ कि एसकेएम के मेंबर्स बोलें कि जो किसान एमएसपी को सपोर्ट करते हैं वो इस कमेटी में नहीं होने चाहिए? एक बड़ा ऑब्जेक्शन उनको ये है और बड़ा शक ये है। ये तो गलत हुआ ना। अगर कुछ किसान जो हैं एमएसपी को सपोर्ट कर रहे हैं to be written into law, तो कुछ कह रहे हैं हमें नहीं चाहिए, दोनों तरफ की बात सुननी चाहिए। ये कैसी शर्त हुई कि दूसरे तरफ के लोगों को ना बुलाया जाए?
उनको एमएसपी चाहिए ही नहीं, उनको इस कानून से कोई लेना ही देना नहीं है। वो जहां बेचना चाहेंगे या उनके पास बेचने की कोई व्यवस्था होगी पहले से, तो उसके उन्हें नहीं चाहिए होगा। हम चौरासी प्रतिशत उन देश के उन किसानों की बात कर रहे हैं जो चार एकड़ से कम के हैं। हम तिरानवे प्रतिशत उन किसानों की बात कर रहे हैं जिनका एमएसपी पे खरीद नहीं होता है। कुछ बड़े किसान या दूसरे किसान जिनको एमएसपी से नहीं लेना देना है, जिनको लेना ही नहीं है, उनको इस पंचायत में बिठाने से मतलब ही क्या है? आप ही बताएं, जिसको एमएसपी लेना ही नहीं है वो बैठ के भी क्या करेंगे? तो जिनको लेना है वही तय करेंगे कि कैसे उन्हें मिले, क्या प्रक्रिया हो, और अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग फसलें हैं, कैसे ली जाएंगी। तो स्टेट की बॉडी एक रहेगी, नेचुरली रहना चाहिए, केंद्र की बॉडी रहेगी, क्योंकि इनको राइट टू फूड के तहत केंद्र सरकार को भी खरीदना होता है। तो ठीक है, एसकेएम का ये स्टैंड मुझे ठीक लगता है। हाँ, एक चीज हो सकता है कि जो एसकेएम के में जो चालीस सदस्यीय किसान है, इसके अलावा भी देश के अन्य राज्यों के किसान भी आंदोलित रहे हैं, अन्य राज्यों में भी आंदोलन हुआ है, बड़े-बड़े किसान संगठन हैं, साग सब्जी वाले हैं जो एक दिन खेत नहीं छोड़ सकते, उन्होंने भी एमएसपी की मांग की है।
ओके, हाँ हाँ।
तो।